Hi guys, welcome back to the video. दोस्तों फिलहाल 25000 के आसपास बहुत सारे अच्छे स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं, तो ऐसे में अपने लिए कोई सा एक बेस्ट स्मार्टफोन को पिक करना काफ़ी मुश्किल है। तो इसी प्रॉब्लम को हमने सॉल्व किया है इस वीडियो के थ्रू। काफ़ी रिसर्च, रिव्यूज़ और एनालिसिस के बाद हमने आपको बताया है top 5 best and ultimate smartphone, जो कि आपको मिलेगा 25000 के आसपास। इन पांचों स्मार्टफोन के अंदर नियर टू फ्लैगशिप फीचर्स देखने को मिलने वाला है, जैसे कि 144 हर्ट्ज वाला curve AMOLED display, latest Sony की तरफ से flagship camera setup, up to 100 watt तक की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट, IP68 की rating and one of the most powerful 5G chipset भी। तो फुल्ली फीचर्स लोडेड होने वाला है ये पांचों स्मार्टफोन। तो ऐसे में अगर आपका बजट 25,000 के आसपास है तो इस वीडियो के एंड तक जरूर देखिए। और हाँ, आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो इसलिए हमने इन पांचों स्मार्टफोन को ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। खैर, हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर 5 से। एंड नंबर 5 पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का software experience almost neat and clean रहेगा। इस फोन का नाम है OnePlus Nord CE four five G। चौबीस से पच्चीस हज़ार के आसपास मिल जाएगा एंड इस प्राइस ब्रैकेट में बहुत ही अच्छा फोन है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज अच्छा रहेगा, कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है, 8.4 mm की थिकनेस एंड 186 ग्राम वेट है एंड IP54 की रेटिंग भी है। तो overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है। ध्यान रहे ऑडियो जैक नहीं है। अच्छी बात यह है कि हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है बेस्ड ऑन ऑक्सीजन OS 14। 2 plus 3 years का एंड्रॉइड अपडेट भी मिलेगा फ्यूचर में। प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड करके चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इस फोन से। कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 5500 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलती है जो कि सपोर्ट करती है 100 वाट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। काफ़ी बड़ी बैटरी दी गई है। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.7 इंचेस की full H D plus ten bit वाला फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 1100 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। सो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा, बेजल्स वगैरह कम है एंड डिस्प्ले की क्वालिटी भी अच्छी है, मल्टीमीडिया के लिए सही है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा मिलता है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये सोनी का सेंसर है जो कि OIS support के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है और ये अल्ट्रा वाइड लेंस है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल HD में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का जो कैमरा परफॉर्मेंस है डिसेंट टाइप का रहेगा। डे लाइट में तो अच्छे से परफॉर्म कर ही लेता है, इवन लो लाइट परफॉर्मेंस भी अच्छी है। कैमरा से आपको ज़्यादा निराशा नहीं होगी। खैर परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में हमें मिलता है brand new Snapdragon 7 Gen 3 वाला 5G chipset. ये चिपसेट 4 nm पर बना हुआ है, 7 लाख से ऊपर अंततः स्कोर आता है। इसके साथ ही UFS 3.1 वाला storage and LPDDR4X वाला रैम है।
तो डे टू डे टास्क में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा, काफ़ी कैपेबल चिपसेट है। मीडियम टू हाई सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी के लिए सात फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, फोर जी प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, वी ओ एन आर का भी सपोर्ट मिल जाता है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.4 वर्जन का सपोर्ट है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए पच्चीस हज़ार रुपये हैं। सो प्राइस के हिसाब से देखोगे तो अच्छा पैकेज है। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात करें फोर्थ नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, अगेन ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज है। जी हाँ, इस फोन का नाम है मोटो एज फिफ्टी फ्यूजन। ये फोन भी रिसेंटली लॉन्च हुआ है and value for money phone है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट कर लेते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज काफी अच्छा रहने वाला है। वीगन लेदर डिजाइन के साथ आता है। सिर्फ 7.9 mm की थिकनेस है एंड 175 ग्राम वेट, तो पतला और हल्का भी रहेगा ये फोन। अच्छी बात यह है कि I P sixty eight की रेटिंग दी गई है, मतलब fully dust and waterproof रहेगा ये फोन। तो design and build quality solid रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है डॉल्बी एटमॉस वाला एंड स्पीकर की आउटपुट बहुत ही अच्छी है। हाँ, ध्यान रहे ऑडियो जैक नहीं है। वैसे इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा पाएंगे, लेकिन एस डी कार्ड का स्लॉट नहीं है। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 दिया गया है, बेस्ड ऑन हेलो यूआई। तो सॉफ्टवेयर नीट एंड क्लीन है। फ्यूचर में थ्री प्लस फोर ईयर्स का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा, जो कि अच्छी बात है। एंड मोटो का फोन है तो थिंक शील्ड की प्रोटेक्शन भी मिल जाती है। अब जान लेते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पियर की बैटरी है और साथ में ही 68 वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। नॉर्मल यूज में आसानी से एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन भी। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.7 इंचेस की full H D plus ten bit वाला पी ओलेड डिस्प्ले, जो कि एक कर्व पैनल है और साथ में ही 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 1600 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। सो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा। 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से डे टू डे यूजेस में बहुत ही स्मूथ फील होता है। बाकी कंटेंट वॉचिंग के लिए भी अच्छा है। वहीं कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये ओआईएस सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 13 मेगापिक्सल का है और ये अल्ट्रा वाइड कैमरा है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से भी 4K में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छा है। डे लाइट में तो अच्छे से परफॉर्म कर ही लेता है, इवन लो लाइट कैमरा भी काफी सही है। बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू वाला फाइव जी चिपसेट, जो कि फोर एन एम पर बना हुआ है। छह लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस से बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। मीडियम टू हाई सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं लॉन्ग सेशन तक। कनेक्टिविटी की बात करें तो 15 फाइव जी बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन। फाइव जी वी ओ एन आर का सपोर्ट है, वाईफाई सिक्स आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। ऑल्सो एन एफ सी भी है। बात करें प्राइस के बारे में तो आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग तेईस हज़ार रुपये हैं एंड फिलहाल दो हज़ार रुपये का बैंक डिस्काउंट दिया गया है, तो कुल मिलाकर इक्कीस हज़ार के आसपास मिल जाएगा। एंड इस प्राइस पर देखोगे तो अच्छा पैकेज है, ऑलराउंडर फोन रहेगा ये। खैर ये रहे इस फोन के प्रोज एंड कॉन्स।
बात करें तीसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो गाइज नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन का डिज़ाइन बहुत ही ज़बरदस्त है। खैर इस फोन का नाम है Samsung Galaxy F fifty five five G. Just launch ही हुआ ये फोन भी एंड प्राइस के हिसाब से सही फोन है, स्पेशली सैमसंग यूजर्स के लिए। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज बहुत ही प्रीमियम रहने वाला है। वीगन लेदर डिज़ाइन दिया गया है। सिर्फ 7.8 एम एम की थिकनेस है, मतलब पतला फोन है एंड 180 ग्राम वेट है, तो वेट भी ज़्यादा नहीं है। So overall design and build quality बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है। वैसे ऑडियो जैक नहीं मिलता है तो इस बात का ध्यान रख सकते हैं। और हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन है। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है, बेस्ड ऑन वन UI 6.1। Future में फोर प्लस फाइव ईयर्स का सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगा इस फोन को। बाकी सैमसंग का फोन है तो ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा बिना अनाउंसिंग वाला। खैर इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करती है 45 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा आसानी से। वैसे ध्यान रहे बॉक्स के अंदर अडेप्टर नहीं दिया गया है, लेकिन अभी आपको ऑफर के साथ पाँच सौ रुपये के आसपास ही मिल जाएगा 45 वोल्ट का अडेप्टर। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.7 इंचेस की full H D plus super AMOLED plus display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड 1000 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले अच्छा रहेगा, मूवीज वगैरह देखने के लिए काफी सही ऑप्शन है। स्टीरियो स्पीकर है ही। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में तीन कैमरा मिलता है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। साथ में ही सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड लेंस है एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर भी। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 50 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से भी 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहने वाला है, डिसेंट टाइप का परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। अच्छी बात यह है कि फ्रंट एंड रियर दोनों ही कैमरे से 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए भी सही ऑप्शन है। वैसे परफॉर्मेंस के लिए इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला फाइव जी चिपसेट जो कि फोर एन एम पर बना हुआ है। लगभग छह लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। बाकी कैजुअल और मीडियम लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। ऑल्दो ये एक परफॉर्मेंस और गेमिंग फोन नहीं है। कनेक्टिविटी के लिए थर्टीन फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, फोर जी प्लस का सपोर्ट है, वाईफाई सिक्स आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। ऑल्सो एन एफ सी भी है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग सत्ताईस हज़ार रुपये हैं। एडिशनली बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा दो हज़ार रुपये तक का। तो कुल मिलाकर पच्चीस हज़ार के नीचे बाय कर सकते हैं इस फोन को। वैसे बैंक ऑफर के साथ बाय करोगे तो ज़्यादा सेंस बनेगा ये फोन। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
चलिए बात करते हैं दूसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर टू पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, अगेन ये भी एक ऑलराउंडर पैकेज रहेगा। जी हाँ, इस फोन का नाम है nothing phone 2a। चौबीस से पच्चीस हज़ार के आसपास ये फोन भी आपको मिल जाएगा एंड इस प्राइस पॉइंट पर बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। स्पेशली डिज़ाइन और सॉफ्टवेयर बहुत ही कमाल का है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा, काफ़ी यूनिक सा डिज़ाइन दिया गया है। हालांकि कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। 8.6 mm की थिकनेस एंड 190 ग्राम वेट है। IP54 की रेटिंग भी मिल जाती है और बैक पैनल में ग्लिफ लाइटिंग लगी हुई है। सो ओवरऑल डिज़ाइन वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है एंड स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है। ऑडियो जैक नहीं दिया गया है। इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं, लेकिन एस डी कार्ड नहीं लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है बेस्ड ऑन नथिंग OS 2.5। इस फोन को थ्री प्लस फोर ईयर्स का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा फ्यूचर में। अब जान लेते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी है और साथ में ही 45 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। नॉर्मल यूज में एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन। बैटरी बैकअप अच्छा रहेगा, लेकिन बॉक्स के अंदर अडेप्टर नहीं दिया गया है। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की फुल एच डी प्लस 10 बिट वाला एमोलेड डिस्प्ले, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और साथ में ही 1300 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी दी गई है। ओवरऑल डिस्प्ले अच्छा रहेगा। कलर ट्यूनिंग काफ़ी अच्छे से किया गया है एंड सिमेट्रिकल बेजल्स है, तो दिखने में भी काफ़ी अच्छा है। कैमरा की बात करोगे तो बैक साइड में दो कैमरा मिलता है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और ये OIS सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा भी 50 मेगापिक्सल का है और ये अल्ट्रा वाइड कैमरा है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल एचडी में 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। ऑलमोस्ट हर सिनेरियो में अच्छे से परफॉर्म कर लेता है इस फोन का कैमरा। प्राइस के अकॉर्डिंग कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहने वाला है। एनीवे, बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 वाला प्रो फाइव जी चिपसेट, सात लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल टास्क में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। यू आई काफ़ी लाइट एंड क्लीन है एंड चिपसेट को भी अच्छे से ऑप्टिमाइज कर रखा है। आराम से हाई लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं प्राइस के हिसाब से। कनेक्टिविटी के लिए थर्टीन फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट मिलता है, फोर जी प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, वाईफाई सिक्स आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है, ऑल्सो एन एफ सी भी है। प्राइस की बात करें तो एट वन ट्वेंटी एट के लिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ है। इसके साथ ही हज़ार रुपये का बैंक डिस्काउंट भी दिया गया है। तो मेरे हिसाब से पच्चीस हज़ार के नीचे one of the best phone रहेगा ये, चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
बात करते हैं अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर वन पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, यह फोन गेमिंग के लिए one of the best smartphone है दोस्तों। फ्लैगशिप ग्रेड चिपसेट लगा हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ Poco X6 Pro 5G के बारे में। अगर आपको हैवी गेमिंग के लिए कोई सा एक अच्छा फ़ोन चाहिए तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है पच्चीस हज़ार के आसपास। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फ़ोन के बारे में। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज अच्छा रहेगा। ये वाला वीगन लेदर से बना हुआ है। 8.3 mm की थिकनेस है एंड 186 ग्राम वेट है। IP54 की रेटिंग भी है। Overall design and build quality ठीक ठाक रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है डॉल्बी एटमॉस वाला एंड स्पीकर की आउटपुट काफ़ी अच्छी है। ऑडियो जैक नहीं है तो इस बात का ध्यान रहे। इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं, लेकिन एस डी कार्ड नहीं लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 14 के साथ आता है ये phone, based on Hyper OS. तो इंडिया का इकलौता ऐसा फोन है जिसमें आपको हाइपर ओएस मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स. साथ में इस फोन को थ्री इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड फोर इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। बाकी MIUI dialer के साथ भी आता है ये फोन, मतलब चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर पाएंगे। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी मिलती है जो कि सपोर्ट करती है 67 वाट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा। इनिशियली बैटरी थोड़ी सी ज़्यादा ड्रेन हो रही है, इसे सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू फिक्स किया जा सकता है। खैर बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की 1.5 के 12 बिट वाला super AMOLED display, Dolby Vision का सपोर्ट भी है, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश का सपोर्ट दिया गया है, 480 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड 1800 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है। ओवरऑल एक्सीलेंट क्वालिटी का डिस्प्ले ऑफर किया गया है पोको की तरफ से, मतलब जो कुछ भी हो सकता है सब कुछ दे दिया है डिस्प्ले के अंदर, बेजल्स वगैरह ना के बराबर है। कंटेंट वॉचिंग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहेगा। वहीं बात करें कैमरा के बारे में तो बैक साइड में तीन कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है जो कि ओएस सपोर्ट के साथ भी आता है। सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, इस कैमरे से फुल एचडी में 60 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। ओवरऑल इस फोन का जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो डिसेंट या फिर एवरेज टाइप का रहेगा। डे लाइट में लगभग ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। कैमरे में ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। वैसे ये एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन है। तो चलिए अब परफॉर्मेंस के बारे में ही बात कर लेते हैं। जी हाँ, इस फोन में लगा हुआ है MediaTek Dimensity 8300 ultra 5G chipset. इस चिपसेट को आप स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन वन इतना मान सकते हैं। फोर एन एम पर बना हुआ है और लगभग 13 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S 4.0 का स्टोरेज टाइप मिलता है and L P D D R five X वाला रैम है। ओवरऑल परफॉर्मेंस में ये फोन बेस्ट रहेगा। नॉर्मल यूज में कोई लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। आराम से आप हाईएस्ट लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं प्राइस के हिसाब से। कनेक्टिविटी की बात करें तो 14 फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट करता है ये phone. Four G and five G plus का सपोर्ट मिल जाएगा। वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.4 वर्जन का सपोर्ट है। इसके अलावा N F C N I R blaster भी मिल जाएगा। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो आठ दो सौ छप्पन के लिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ है और हज़ार से दो हज़ार का बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा आपको। तो प्राइस के हिसाब से देखोगे तो अच्छा पैकेज है, स्पेशली परफॉर्मेंस वाइज। बाकी डिस्प्ले और डिजाइन भी अच्छा है, बस कैमरा काम चलाओ ही मिलेगा आपको। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
तो दोस्तों यही थे top five best and ultimate 5G smartphone जो कि आपको मिलेगा पच्चीस हज़ार के आसपास। प्राइस हमेशा ऊपर नीचे होती रहती है, फ्लैक्चुएट होती रहती है, तो इस बात का ध्यान रख सकते हैं। सभी के बेस्ट वाले लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो चेकआउट कर सकते हैं। कुछ भी डाउट और कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।